विराट कोहली को हमेशा से कैसे कप्तान के तौर पर देखा जाता है, जो चाहे मैदान पर हो या फिर बाहर, वो हमेशा अपनी भावनाओं को खुल कर बया करते हैं। चाहे वो गुस्सा हो या फिर निराश हो, सब कुछ उनके चेहरे के भाव से पता चल जाता है। खास दोर पर जब कोई उनके टीम पर सवाल उठाए, तो वो ऐसा करने वालों को हमेशा महतोड जवाब देते नजर आते हैं। इन दिनों सोशल मीडिया पर विराट कोहली का एक वीडियो काफी तेजी से वारल हो रहा है। इस वीडियो में विराट कोहली पत्रकार के पूछे गए सवाल पर भढ़क जाते हैं। हलाकि तुरंत ही विराट समहल कर अपना गुस्ता काबू करते हुए नजर आए। आपको बता दें कि हेडिंगले टेस्ट के बाद हुई प्रेस काफेंस में कप्तान विराट कोहली से ऐसा सवाल किया गया जो उन्हें गुस्सा दिलाने के लिए काफी था। लेकिन गुस्ता होने की बजाए कोहली ने सिर्फ दो शब ओके थैंक्स कहकर अपने गुस्ते को काबू कर लिया जिसे सुनकर वो सवाल पूछने वाले पत्रकार की बूलती बंद हो गई। दरसल हेड इंगले टेस्ट में भारत बुरी तरीके से हार गया। पहली पारी में 78 रन पर सिमटने वाली टीम इंडिया ये मैच इंगलेंड से पारी और 76 रनों से हार गयी। मैच के बाद कप्तान कोहली ने खुद प्रेस कॉंफरेंस का मोर्चा समाला, एक पत्रकार ने विराट कोहली से हार पर सवाल पूछा। पत्रकार ने सवाल किया कि भारतिय बल्ले बाजों को किस तरह से इंगलेंड की गेंदबाजों का सामना करना चाहिए। विराट कोहली इसका जवाब दे रहे थे कि सवाल पूछने वाले पत्रकार ने खुद ही ज्यान देना शुरू कर दिया उसने कहा कि इंगलेंट के गेंदवाज पैड्स पर गेंद डाल रहे थे ऐसे में भारतिय बल्लेबाजों को पीछे जाकर खेलना चाहिए था उन्होंने रन बनाने के कई मौके गमाए यह सुनकर विराट कोहली के चेहरे का भाव देख कर ऐसा लग रहा था कि वो काफी गुस्से में है लेकिन उन्होंने अपने गुस्से को बाहर नहीं आने दिया और सिर्फ ओक के शुक्रिया कहकर बात को वहीं खत्म कर दिया बहराल विराट कोहली की इस वीडियो पर आपकी क्या प्रितिक्रिया है हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं साथी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल प्लाटफॉर्म टीवी नाइन भारत वर्ष अउर्म टीवी ज़रूर्म टीवी नाइन भारत वर्ष लिए्तिक्रिया हमें टीवी तमाम 6 लिए डिएक्राइब करें ही एर उन्रष